नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं GDS Official आप सभी को बदाई आज 20 जन्वरी है गंतंतर दिवस की सभी भायो बैनों को बदाई और आज पूरे 70 साल पूरे हो चुके है ग्रामिन डाक सेवकों के साथ साथ सभी उनके परिवारों को हम बदाई देना चाहेंगे लेकिन कि सच में ग्रामिन डाक सेवक भी आज़ाद है ये बड़ा सवाल है और ये जो इस चंगुल में फसा हुआ है जीडियस रूल अंगेजमेंट 3A के बारे में आज थोड़े बात करें कि इसको कैसे हटाया जाए कि सच में आज़ाद है इस चीज़ के वज़र से जो है ग्रामिन डाक सेवक आज़ कह सकते है आज़ाद नहीं है तो इसके बारे में हम थोड़ा बात करते हैं इससे पहले बता दे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे क्योंकि 85,000 से भी जादा ग्रामिन डाक सेवक हमारे साथ जुड़े हुए है तो आपको बता दे 72 यर्स हमारे जो है इंडिपेंडेंट्स डे के पूरे हो चुके हैं हम यानि सोतंतर है पूरे 72 यर्स से और ग्रामिन डाक सेवक जो कारे कर रहे है 156 सालों से आज भी आज़ाद नहीं हो पाया है कौन सी मान सिकता है क्या चीज़े हैं रोक रही है ग्रामिन डाक सेवकों को अब इस पर जो डालने की बहुत साथा जरुरत है तो आपको बता दे दोस्तो रूल 3 ए जीज़ेस अंगेजमेंट और कंड़क्ट रूल जो है ये रोकता है हमेशा ये बेड़ी के तरह सामने आ जाता है हर वक्त ये जो है जितने भी डिसीजन बनते है जीज़ेस को पर्मेनेंट को लेकर ये कुछ रूल आ जाते है तो आपको याद होगा आज जैसे के गंतंतर दिवसे सत्तर साल पहले हमारा भारत का जो कॉंस्टिटूशन है बना था इसी तरह जीज़ेस का जो ये रूल है वो भी बना है जो आकरी बार 2011 में जिसका अमेंडमेंट हुआ था इसके जो है बदलाव हुए थे 2011 में कॉंग्र रुक्ता फ्यलाते रहता है लेकिन अभी फूरे ग्रामिन् डाक्स्व př civ को ये बात नहीं पहँच पाई है कुछ गाओ में हैं कुछ लोग है जो अभी तक जागरुख नहीं होए है کुछ लोग है अभी तक उनको पता नहीं तो कुछ मांगे है इदर ग्रामिन् डाक्सेव सबस्क्राइज है। चाहिए दूसरा कोई शुरूत होना चाहिए जिससे वो इंकम कर सके और ये जो है जो ग्राविंडाक सेवक की नौकरी है वो एक सेकेंडरी इंप्लॉयमेंट के तरह होना चाहिए जो की जिसका हम विरोध करते हैं ऐसा नहीं है दोस्तों अभी कहां नौकरी मिलेगी अगर सेवक कैन भी ट्रांसफर फॉर्म वन पोस्ट तो अनादर पोस्ट यानि इसकी जो ट्रांसफर ग्रामिंडाक सेवक की ट्रांसफर हो सकती है एक पोस्ट से दूसरे पोस्ट पर लेकिन इस मंग जो है ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है यहां पर ट्रांसफर फेसिलि के दरचे का जो हकदार नहीं माना जाएगा और च्छटा जो मांग है इसके बारे में पता दे एक ग्रामिन डाक सेवर कभी भी अपनी बराबरी सेंट्रल गवर्मेंट के इंप्रोई के साथ नहीं कर सकता जो फैसलिटी उनको मिलती है और जो जितने भी चीजे है वो सेंट्र गवर्मेंट के लिए उसकी बराबर ही नहीं कर सकता तो यह जो रूल है उसको बदलने के बहुत जादर जरूरत है इस रूल को बदलने के लिए आपको अलग अलग तरह का दिमाग आपको लगाना पड़ेगा यूनियन को खास कर जो कि इस पर ध्यान नहीं दे रही है 26 जन जनवरी का जो हमने एक स्पेशल एपिसोड आपके लिए बनाया आप इस तरह के अपडेट्स के लिए बने रही है हमारे साथ धन्यवाद